नमस्कार, मैं हूं केशव तिवारी और अलग अंदाज में ही रहती हैं खबरें हमारी। सामान्यतया ऐसा माना जाता है कि भ्रष्टाचार के मामले में महिलाएं पुरुषों से कम भ्रष्टाचार करती हैं, लेकिन सतना जिले के अंदर ऐसा नहीं है। सतना जिले के अंदर कई ऐसी महिला रोजगार सहायक हैं जिन्होंने भ्रष्टाचार की बड़ी से बड़ी फिल्म बना डाली है और इस भ्रष्टाचार नामक फिल्म की वो स्वयं खलनायिका हैं। भ्रष्टाचार नामक फिल्म में जिस तरीके से जिले की दो महिलाओं ने अभिनय किया है वह अपने आप में काबिले तारीफ है। भ्रष्टाचार नामक इस फिल्म के चलते पूरे जिले में इन दोनों महिलाओं की शोहरत और लोकप्रियता बढ़ रही है। मझगवां जनपद के मेहुती पंचायत में रोजगार सहायक मंजुला त्रिपाठी ने भ्रष्टाचार की सारे हदें पार कर दी। इन्होंने पहले तो मुर्दा लोगों से मजदूरी कराई, इतने से भी पेट नहीं भरा तो इन्होंने सेना में काम करने वाले सैनिक से भी मजदूरी करा डाली। एक तरफ सेना में काम करने वाला सैनिक इस देश की सीमा पर सीमा की चौकसी कर रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ मेहुती की रोजगार सहायक मंजुला त्रिपाठी ने सेना में कार्यरत सैनिक से मजदूरी करा डाली। सेना में कार्यरत सैनिक का नाम है ईश्वरजीत साकेत, पिता सुंदरलाल साकेत। ईश्वरजीत साकेत पिछले 12 वर्षों से भारतीय सेना में अपनी सेवाएं दे रहा है। बावजूद इसके मंजुला त्रिपाठी ने विष्णु त्रिपाठी के खेत में 26 नवंबर 2020 से 2 दिसंबर 2020 तक मेड़ बंधान में फर्जी हाजिरी भरकर राशि का गबन कर लिया, राशि का आहरण कर लिया। अब सवाल यह उठता है कि भला एक ही व्यक्ति एक ही समय में दो अलग-अलग जगह कार्य कैसे कर सकता है? लेकिन मेहुती की भ्रष्ट रोजगार सहायक ने सेना के जवान से भी मजदूरी करा डाली। सतना जिले के अंदर शायद मंजुला त्रिपाठी से योग्य रोजगार सहायक नहीं मिल सकता। इतना ही नहीं, रोजगार सहायक ने ईश्वरजीत से मजदूरी भी करा ली और उसके नाम से पैसा भी निकाल लिया। जब इस आशय की शिकायत एक आरटीआई एक्टिविस्ट त्रिवेश शुक्ला ने जिले के वरिष्ठ अधिकारियों से किया तो उनका जवाब भी बड़ा बेहुदा था। वो कहते हैं कि तुम्हें तुम्हारा हिस्सा नहीं मिला। इस संबंध में जब सैनिक ईश्वरजीत के पिता सुंदरलाल से बात की गई तो उन्होंने कहा, हमारे बेटे ने कभी कोई मजदूरी नहीं की, उसे मंजुला त्रिपाठी बदनाम करने की कोशिश कर रही है। मेहुती पंचायत में जिस तरीके के कारनामे किए गए हैं, यदि उसकी जिला प्रशासन बारीकी से जांच करा लेगा तो मेहुती गांव की रोजगार सहायक और सचिव दिनेश गौतम का फर्जीवाड़ा साफ तौर पर पकड़ा जा सकेगा और इनके विरुद्ध रिकवरी भी निकलेगी और आपराधिक मुकदमा भी दर्ज हो, हो सकता है। लेकिन सवाल यह उठता है कि भ्रष्टाचार के गिरोह में सिर्फ यही दोनों लोग शामिल नहीं हैं, मझगवां जनपद में बैठे लोग भी इस गिरोह में शामिल हैं। और इतना ही नहीं, सतना जिला पंचायत में भी भ्रष्ट लोगों के संरक्षक बैठे हुए हैं जो इन्हें पानी और खाद पर्याप्त मात्रा में देते रहते हैं। भ्रष्टाचार नामक फिल्म में दूसरी खलनायिका के रूप में पनगरा की रोजगार सहायक पप्पी कुशवाहा का नाम भी लिया जा सकता है। इन्होंने भी पनगरा पंचायत में व्यापक पैमाने पर भ्रष्टाचार किया है, लेकिन अभी तक इनके विरुद्ध भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब सवाल यह उठता है कि भ्रष्टाचार नामक फिल्म की इन दोनों खलनायिकाओं के विरुद्ध जिले के अंदर ऐसा कोई नायक कार्रवाई करता नजर नहीं आता, लेकिन जिले की जनता कलेक्टर अनुराग वर्मा से उम्मीद लगाए बैठी है और इस आशा और उम्मीद के साथ कि इन खलनायिकाओं के विरुद्ध नायक की भूमिका अदा करते हुए साफ सुथरी जांच कराकर अनुराग वर्मा ग्रामीणों को न्याय दिलाने का काम अवश्य करेंगे। आपको हमारी खबरें कैसे लगती हैं, आप हमारे YouTube channel के कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और यदि आपको हमारी खबरें अच्छी लगती हैं तो Vishal Khabar चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्त यारों और रिश्तेदारों से भी सब्सक्राइब कराइए। आप यदि भ्रष्टाचार के विरुद्ध हमारे द्वारा छेड़ी गई मुहिम में शामिल होना चाहते हैं और आपको लगता है कि हम भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक सशक्त आवाज़ बन सकते हैं, हम भ्रष्टाचार के विरुद्ध आपकी आवाज़ को पूरे हिंदुस्तान के अंदर बुलंद कर सकते हैं, तो आप अपनी बात इस फ़ोन नंबर पर कह सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर है eight one zero nine zero double four six five six. नमस्कार।